कहने को तो हमारी धरती बहुत ही बड़ी है, लेकिन इसके तीन हिस्से पर पानी और सिर्फ एक हिस्से पर ही जमीन है। इस कारण दुनिया में भूमि यानी जमीन एक ऐसी चीज है जिसके लिए हमेशा बड़े बड़े युद्ध होते रहते हैं। इतिहास में भी जमीन के एक छोटे से टुकड़े के लिए कई बार बड़े बड़े युद्ध हुए हैं और वर्तमान समय में भी रूस और यूक्रेन में जमीन हथियाने का तो ही युद्ध चल रहा है। यानी एक देश के द्वारा दूसरे देश की जमीन को हड़पने की इंसानों की भूख कभी नहीं मिटती है। लेकिन जानकर आपको हैरानी होगी कि दुनिया में एक ऐसी भी जगह है जिस पर कोई भी देश अपना हक नहीं जताता। इस मैप को देखें, यहाँ पर है Bir Tawil, जो अफ्रीका महाद्वीप का एक ऐसा इलाका है जहाँ पर कोई भी देश इस पर अपना हक नहीं जमाता। ऊपर इजिप्ट यानी मिस्र और नीचे सूडान के बीच मौजूद इस Bir Tawil पर ये दोनों देश भी अपना हक नहीं जमाते हैं। और अजीब बात यह है कि मिस्र इस Bir Tawil को सूडान का इलाका कहता है तो सामने सूडान इसे मिस्र का इलाका कहता है। यानी Bir Tawil पर किसी का भी अधिकार नहीं होने के कारण Bir Tawil में हर बार कोई ना कोई विदेशी नागरिक जाकर इसे अपना राज्य बनाकर खुद का झंडा लगा देता है। एक बार तो हमारे एक भारतीय आदमी ने भी इस जगह जाकर खुद को यहाँ का शासक मान लिया और खुद का झंडा लगा दिया यहाँ पर, लेकिन कुछ दिनों में वो भारतीय भी वापस भारत आ गया। तो सवाल ये है कि Bir Tawil इलाके में ऐसा क्या है कि कोई भी देश इस पर कब्जा नहीं करना चाहता? तो आज के इस वीडियो में हम इसी के बारे में विस्तार से जानेंगे कि Bir Tawil पर कोई भी देश कब्जा क्यों नहीं करता, Bir Tawil के पड़ोसी देश भी इस जमीन को क्यों नहीं हथियाना चाहते, क्यों मिस्र इसे सूडान का इलाका और सूडान इसे मिस्र का इलाका कहता है, इन दोनों देशों के बीच क्या सीमा रेखा विवाद है और किस भारतीय आदमी ने यहाँ पर जाकर झंडा फहराया और वो यहाँ से क्यों वापस आ गया था, वो सब और इसके अलावा और भी बहुत कुछ जानने को मिलेगा आपको इस वीडियो में। तो वीडियो के अंत तक हमारे साथ बने रहिए। तो Bir Tawil अफ्रीका महाद्वीप के मिस्र और सूडान की सीमा पर मौजूद एक लावारिस इलाका है जिसका आकार 2060 वर्ग किलोमीटर का है। वहीं यह पूरा इलाका लैंडलॉक है, यानी जिसकी कोई सीमा समुद्र से नहीं लगती है। इस मैप में आप देख सकते हैं Bir Tawil अपनी सीमाओं को ऊपर मिस्र और नीचे सूडान के विवादित इलाके हलेब त्रिभुज यानी हलेब ट्रायंगल से साझा करता है, जो ट्रायंगल रेड सी के साथ अपनी सीमा साझा करता है और भौगोलिक दृष्टि से यह सबसे महत्वपूर्ण इलाका भी है। अब आप Bir Tawil के आकार का अंदाजा इस बात से लगा सकते हैं कि यूरोप के लग्जमबर्ग देश या फिर लंदन शहर के बराबर का इलाका है। लेकिन ऐसा क्यों है कि ऊपर मिस्र और नीचे सूडान Bir Tawil को अपना इलाका नहीं मानते? तो इसकी सबसे बड़ी वजह ब्रिटिश शासन के द्वारा इतिहास में किए गए मिस्र और सूडान की सीमाओं का विवादित बंटवारा माना जाता है। तो चलिए जानते हैं कि ब्रिटिश शासन की किस गलती के कारण आज भी मिस्र और सूडान Bir Tawil को अपना इलाका नहीं मानते हैं।
तो इस अजीबोगरीब स्थिति की शुरुआत 18वीं शताब्दी में हुई थी, जब यह मिस्र ओटोमन साम्राज्य के अधीन था और तब ओटोमन साम्राज्य ने मिस्र देश को इतनी आज़ादी दे रखी थी कि मिस्र स्वयं अपने देश के फैसले ले सके और अपने अधिकार क्षेत्र को बढ़ा सके। इसलिए मिस्र ने अपने पड़ोसी देश सूडान पर आक्रमण करके उस पर अधिकार कर लिया। अब सूडान पर तो मिस्र का अधिकार हो गया, लेकिन ओटोमन साम्राज्य ने सूडान पर अधिकार नहीं जमाया। इस कारण सूडान सिर्फ मिस्र के अधीन ही रहा। अब मिस्र की स्थिति भौगोलिक रूप से बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि मिस्र अफ्रीका को एशिया और यूरोप से जोड़ने वाले सुएज कैनाल के किनारे पर स्थित है। इस कारण उस समय अंग्रेजों का मिस्र पर अधिकार करना बहुत जरूरी था, क्योंकि भारत समेत एशिया के देशों से ब्रिटिश सरकार जो लूट करके यूरोप पहुंचा रही थी, उसके लिए सुएज कैनाल का अधिकार अंग्रेजों के पास होना जरूरी था। इसलिए अंग्रेजों ने ओटोमन साम्राज्य से युद्ध किया और उन्हें हराकर मिस्र पर अपना अधिकार कर लिया, जिसके बाद ये सुएज कैनाल ब्रिटिश सरकार के पास आ गई। अब ब्रिटिश सरकार का मिस्र पर कब्जा होने के साथ ही ये सूडान भी ब्रिटिश सरकार के अधीन हो गया, क्योंकि ये सूडान पहले से ही मिस्र के अधीन था। लेकिन यहाँ पर हुआ यह कि सूडान के लोगों ने ब्रिटिश सरकार के शासन को अस्वीकार कर दिया और सूडान के लोगों ने विद्रोह शुरू कर दिया। लेकिन सामने ब्रिटिश सरकार को सिर्फ मिस्र और उनके सुएज कैनाल पर ही अधिकार करने की जरूरत थी। इसलिए ब्रिटिश सरकार ने साल 1899 में एक विवादित सीधी रेखा, जिसे 22वीं समानांतर रेखा कहते हैं, वो रेखा खींच दी यहाँ पर, जो रेखा दुनिया के नक्शे में बिल्कुल सीधी दिखाई देती है, ये वाली जो सूडान और मिस्र को अलग करती है। अब 22वीं समानांतर रेखा के अंतर्गत ये हलेब ट्रायंगल मिस्र के अधीन आ गया, जबकि बीर तवील को सूडान का हिस्सा मान लिया गया। इस मैप में आप 22वीं समानांतर रेखा को देख सकते हैं, जो अंग्रेजों ने साल 1899 में खींची थी। वहीं हलेब ट्रायंगल रेड सी पर स्थित होने के कारण यहाँ पर इकोनॉमिक एक्टिविटीज भी काफ़ी ज़्यादा थी, जिससे मिस्र और अंग्रेज दोनों को ही काफ़ी फायदा पहुंच रहा था। लेकिन ये हलेब ट्रायंगल बेजा ट्राइब की मातृभूमि मानी जाती है, जो बेजा ट्राइब सूडान की ही एक जनजाति के लोग थे और उनका सूडान से सीधा नाता था। इस कारण इन बेजा ट्राइब के लोगों ने ब्रिटिश सरकार के खिलाफ दोबारा विद्रोह कर दिया। इस कारण साल 1902 में ब्रिटिश सरकार ने एडमिनिस्ट्रेटिव बाउंड्री एक्ट के अंतर्गत वापस एक टेढ़ी लाइन खींच दी, ये ग्रीन कलर वाली। पहले ब्लैक सीधी लाइन सीमा थी, लेकिन बाद में एक ग्रीन टेढ़ी मेढ़ी लाइन बनाई गई, जिसके बाद ये हलेब ट्रायंगल का हिस्सा वापस सूडान को दे दिया गया, जो बेजा ट्राइब की मातृभूमि थी। और 22वीं समानांतर रेखा के दक्षिण में एक पहाड़ी हिस्सा यानी ये बीर तवील, जो खानाबदोश अबाबदा जनजाति का घर था और ये जनजाति मिस्र देश से संबंधित थी, इस कारण यह बीर तवील के हिस्से को मिस्र को दे दिया। यानी 1902 में वापस खींची गई रेखा से हलेब ट्रायंगल सूडान को मिल गया और बीर तवील मिस्र को मिला।
लेकिन 1902 में खींची गई इस रेखा को न मिस्र की सरकार ने माना और न ही सूडान के लोगों ने माना, क्योंकि सूडान को और अधिक जमीन चाहिए थी और मिस्र को Bir Tawil की जगह हलेब ट्रायंगल का हिस्सा चाहिए था। खैर, तो इसके बाद साल 1952 में मिस्र को ब्रिटिश सरकार से आज़ादी मिल गई और इसके बाद तुरंत साल 1956 में सूडान को एंग्लो इजिप्शियन शासन से पूरी आज़ादी मिल गई। अब ये दोनों देश आज़ाद तो हो गए, लेकिन सूडान और मिस्र के बीच जमीन का विवाद खत्म नहीं हुआ और ऊपर से बाद में हलेब ट्रायंगल के इलाके में नेचुरल गैस और ऑयल निकलने के बाद तो इन दोनों देशों का जमीनी विवाद और बढ़ गया। अब मिस्र ने ब्रिटिश सरकार के द्वारा साल 1899 में खींची गई रेखा को सही रेखा माना, यानी मिस्र के अनुसार 22वीं समानांतर रेखा ही सूडान और मिस्र की सीमा को तय करती है, ताकि यह ट्रायंगल मिस्र के हिस्से में आ जाए। जबकि सूडान साल 1902 में ब्रिटिश सरकार के द्वारा खींची गई रेखा को ही वास्तविक रेखा मानता है, ताकि यह ट्रायंगल सूडान का हिस्सा माना जाए। इस कारण आज़ादी के बाद से साल 1960 तक मिस्र ने हलेब ट्रायंगल के पूरे हिस्से पर कब्जा कर लिया और सूडान को कुछ भी नहीं दिया, क्योंकि हलेब ट्रायंगल को सूडान 1902 में खींची गई रेखा के अंतर्गत आज भी अपना ही हिस्सा मानता है और Bir Tawil को मिस्र का हिस्सा मानता है, जबकि मिस्र साल 1899 के 22वीं समानांतर रेखा को ही असली सीमा रेखा मानता है और Bir Tawil को सूडान का हिस्सा बताता है और हलेब ट्रायंगल को खुद का हिस्सा मानता है। यानी सूडान और मिस्र में से कोई भी देश अगर Bir Tawil को अपना हिस्सा मानेगा तो उन्हें हलेब ट्रायंगल जैसे महत्वपूर्ण हिस्से पर अपना अधिकार खोना पड़ेगा। इस कारण ये दोनों देश Bir Tawil पर अपना अधिकार नहीं करते हैं। इसमें यूनाइटेड नेशन समेत कई देश ने इस सीमा विवाद को सुलझाने की कोशिश की, लेकिन अभी तक कोई भी सफल नहीं हो पाया है। वहीं अगर वर्तमान में दुनिया के मैप को देखा जाए तब भी इन दोनों देश की सीमा बड़े अजीब तरीके की दिखाई देती है। इसमें आपको दो लाइनें दिखाई देती है, यानी ये रेखाएं तय नहीं करती कि किस देश की सीमा कितनी है। इतना ही नहीं, अगर Bir Tawil के हिस्से की बात की जाए तो यह इलाका बिल्कुल बंजर और रेगिस्तानी है। यहाँ पर ना कोई जनजीवन है और ना ही कोई पशु पंछी रहते हैं। यहाँ पर दिन में ज़्यादा गर्मी पड़ती है और धूल से भरे तूफान भी आते रहते हैं और बारिश भी इस इलाके में ना के बराबर होती है। इस कारण यहाँ पर रहना सबके लिए नामुमकिन है और ना ही इस क्षेत्र में कोई भी प्राकृतिक संपदा मौजूद है, यानी ये इलाका बिल्कुल भी काम का नहीं है। इस कारण तो ना मिस्र और ना ही सूडान इसे अपना हिस्सा मानता है, क्योंकि इनमें से कोई भी अगर Bir Tawil को अपना हिस्सा मानेगा तो उन्हें हलेब ट्रायंगल जैसे महत्वपूर्ण अरबों डॉलर के हिस्से पर अपना अधिकार खोना पड़ेगा। इस कारण तो आज इस जमीन को दुनिया में नो मैंस लैंड के नाम से जाना जाता है और इस इलाके को एकेडमिक भाषा में टेरा न्यूलिस कहा जाता है, यानी धरती का वो हिस्सा जो किसी का भी नहीं है।
इसी कारण तो Bir Tawil पर अलग अलग देशों के लोग आकर खुद को यहाँ का शासक बना लेते हैं और ऑनलाइन भी कई बार लोग Bir Tawil इलाके पर अपना अधिकार करने के लिए पेटिशन भी डालते हैं, लेकिन ये सभी पेटिशन सूडान और मिस्र के द्वारा रद्द कर दी जाती है। और पिछले साल एक भारतीय सुयश दीक्षित ने भी इस इलाके पर अपना अधिकार जमाया था और उसने दुनिया भर के लोगों को सोशल नेटवर्किंग के जरिए Bir Tawil की नागरिकता लेने के लिए भी काफ़ी उत्साहित किया था और सुयश दीक्षित ने खुद का झंडा भी बनाया था। अब ये सब तो ठीक है, इस आदमी ने Bir Tawil का नाम भी किंगडम ऑफ दीक्षित रख दिया था, लेकिन Bir Tawil का मौसम ही कुछ ऐसा है कि यहाँ पर कोई भी इंसान ज़्यादा समय तक टिक नहीं पाएगा। ऐसे में यह भारतीय युवा भी वापस भारत आ गया और जब उसे इस इलाके के बारे में पूछा गया तब उसने यही कहा कि Bir Tawil कोई नर्क से कम नहीं है, यहाँ पर ना तो कोई पानी है और ना ही कोई जीव है। और उसने यह भी कहा कि इस इलाके में इतनी गर्मी और धूल भरे तूफान आते हैं कि Bir Tawil पर रहना बहुत ही मुश्किल है। यानी कोई भी देश इस बंजर और रेगिस्तानी इलाके पर अपना कब्जा करके अपना समय और पैसा बर्बाद करना नहीं चाहेगा। तो यह सब कुछ था इस वीडियो में। उम्मीद है कि आपको कुछ जानने को मिला होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक ज़रूर करें। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको इस तरह के इंफॉर्मेटिव वीडियो देखना पसंद है तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी नई वीडियो सबसे पहले देखने के लिए इस बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं।